हाय फ्रेंड्स, thakurelectrical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको DC three point starter के बारे में बताऊंगा। आजकल जो हमारा टॉपिक चला है वीडियो का तो वो है डीसी मोटर के ऊपर। डीसी मोटर के ऊपर यहाँ पे हम डीसी starter की बात करें तो पिछली वीडियो में मैंने आपको DC two point starter का पूरे डिटेल में बताया था कि DC two point starter कौन सी मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज़ होता है, उस पार्ट कौन कौन से होते हैं और वो वर्किंग किस तरह से करता है, उसकी वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। तो इस वीडियो में आपको DC three point starter के बारे में बताऊंगा कि डीसी थ्री पॉइंट जो starter होता है उसको कौन सी मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज़ करते हैं और उसके पार्ट्स कौन कौन से हैं, वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके पार्ट्स की। तो ये है इसमें वेरिएबल रजिस्टर, वेरिएबल रजिस्टर लगा है और इसके नीचे ये स्टड्स है, ये हैंडल है, ये एनवीसी है, यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, ये लीवर है, ये ओएलसी है। एनवीसी का मतलब होता है नो बोल्ट कॉइल और ओएलसी का मतलब होता है ओवरलोड कॉइल। और ये पे यहाँ पे तीन टर्मिनल है, three point starter है तो तीन टर्मिनल, टू पॉइंट में दो टर्मिनल थे और फोर पॉइंट में चार टर्मिनल होंगे। एल लाइन, एफ फील्ड और ए आर्मेचर। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो DC three point starter है वो कौन सी मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज़ होता है, तो वो होता है शंट। जो dc shunt motor होती है उसको स्टार्ट करने के लिए three point starter का यूज़ किया जाता है और जो टू पॉइंट starter था वो डीसी सीरीज़ मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज़ होता है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी वर्किंग के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके पार्ट्स की वर्किंग के बारे में। सबसे पहले जो हैंडल है, हैंडल का क्या कार्य है, हैंडल की मद-, हैंडल की मदद से हम जो है पहले जो हमारा रेजिस्टेंस होता है उसको आर्मेचर के सीरीज़ में डालते हैं और हैंडल की मदद से धीरे धीरे इसको बारी बारी करके थोड़ा थोड़ा रेजिस्टेंस सर्किट से हटा के लास्ट में हैंडल को इस तरह से जब ऑन कंडीशन पे लाते हैं तो उसके बाद जो हैंडल है, हैंडल के नीचे एक पत्ती लगी होती है जो कि हैंडल से इंसुलेटेड होती है। वो जब पूरी तरह से मोटर स्पीड पकड़ लेती है उसके बाद जब हैंडल ऑन पोजीशन पे पहुंचता है तो वो पत्ती जो है एनवीसी में जो मैग्नेट बना होता है उसमें चिपक जाती है और हैंडल यहीं पे रह जाता है। और जो एनवीसी होती है, एनवीसी का कार्य है जो ये हैंडल है, हैंडल को होल्ड करके रखना। और अगर कभी जो हमारी सप्लाई बंद हो या फिर सर्किट में कहीं फॉल्ट हो तो एनवीसी डीमैग्नेटाइज होके जो है हैंडल को वापस छोड़ देती है। और जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग का कार्य होता है जैसे ही एनवीसी में मैग्नेट ख़त्म हो जाता है तो स्प्रिंग की मदद से हैंडल वापस ऑफ पोजीशन में चला जाता है। और जो ओवरलोड कॉयल होती है ये ओवरलोड से प्रोटेक्शन के लिए होती है।
तो starter की मदद से मोटर को स्टार्ट करते समय जो हैंडल है, हैंडल को धीरे धीरे करके एक एक स्टड्स पे ले जाना पड़ता है। इसको एकदम से सीधे ऑफ से ऑन पर नहीं लाना चाहिए, इसको धीरे धीरे करके पाँच दस सेकेंड में ऑन कर, जो ऑन कंडीशन है हमारी यहाँ तक पाँच से दस सेकेंड लगने चाहिए। इस तरह से धीरे धीरे बारी बारी स्टड्स के ऊपर इसको ले जाना पड़ता है। स्टार्टिंग में क्या होता है कि जो हमारी सप्लाई है ओवरलोड कॉयल होके हैंडल में पहुंचेगी। हैंडल से यहाँ पे फर्स्ट स्टड में जब हम इसको ले जाएंगे तो क्या होगा, जो ये आर्मेचर है, सॉरी जो ये रेजिस्टेंस है, वेरिएबल रेजिस्टेंस है, ये पूरा का पूरा जो है आर्मेचर के सीरीज़ में हो जाएगा, जिससे कि आर्मेचर करंट कम होगा और आर्मेचर जलने से बच जाएगा। क्योंकि स्टार्टिंग में आर्मेचर में हाई करंट फ्लो होता था, इसलिए उसको ओवरलोड या फिर जलने से, आर्मेचर को जलने से बचाने के लिए ये यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा होता है आर्मेचर के सीरीज़ में। और जो फील्ड है यहाँ पे आप देख सकते हैं, फील्ड के लिए जो सप्लाई है वो यहाँ से डायरेक्ट आती है, यहाँ से सीधी डायरेक्ट आती है। फील्ड के लिए पहले तो डायरेक्ट सप्लाई आएगी, लेकिन जैसे ही हम हैंडल को अगले स्टड्स पे ले जाएंगे तो फील्ड के साथ एक रेजिस्टेंस जुड़ जाएगा और आर्मेचर के सर्किट से एक रेजिस्टेंस हट जाएगा। और जब हम दूसरे स्टड्स पे ले जाएंगे हैंडल को तो फील्ड के साथ ये दो स्टड जुड़ जाएंगे और आर्मेचर से ये दो स्टड हट जाएंगे। तो इसी तरह जब तो हैंडल टोटली ऑन कंडीशन में पहुंच जाता है तो जो आर्मेचर सर्किट से रेजिस्टेंस है वो हट जाता है और फील्ड के सर्किट में जुड़ जाता है। ऑन कंडीशन में, हैंडल के ऑन कंडीशन में पहुंचने पर आर्मेचर को जो है पूरी वोल्टेज मिलती है, क्योंकि हैंडल जो हमारी सप्लाई है वो सीधी आर्मेचर को हैंडल की मदद से ऑन, जो ऑन कंडीशन है यहाँ पे पहुंचती है सप्लाई और यहाँ से सीधी आर्मेचर में। लेकिन जो फील्ड है, फील्ड को जो है यहाँ से फिर रेजिस्टेंस होके सप्लाई जाती है, जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है इसमें से होके सप्लाई जाती है। यानी कि जब हमारा starter ऑन कंडीशन में पहुंच जाता है तो उसके बाद जो फील्ड के लिए सप्लाई है वो रेजिस्टेंस होके जाती है, वेरिएबल रेजिस्टेंस जो लगा है यहाँ से जाती है। तो एनबीसी के जो मैंने कार्य बताए, दो कार्य है। एक तो है पहले मैग्नेट बन के हैंडल को होल्ड किए रखना है, यानी कि हैंडल को यहाँ पे ऑन कंडीशन में रखना ताकि मोटर जो है कंटिन्यूसली चलती रहे। और दूसरा कार्य है अगर कहीं हमारी सप्लाई बंद हो जाए या फिर कोई ओवरलोड शॉर्ट सर्किट हो जाए तो इसका कार्य है कि डीमैग्नेटाइज, अपना चुंबकत्व खो के जो है हैंडल को वापस ऑफ कंडीशन में छोड़ दे। ये कार्य हो गया एनबीसी के। और ओएलसी के कार्य है ओवरलोड कॉयल, यानी कि जब कभी हमारी मोटर में ओवरलोड हो जाता है तो ओवरलोड कॉयल जो है मैग्नेटाइज होके इस लीवर को अपनी ओर खींचती है, जिसके कारण एनबीसी के ये दो टर्मिनल है ये शॉर्ट हो जाते हैं। तो एनबीसी के टर्मिनल शॉर्ट होने से क्या होगा, एनबीसी का मैग्नेट मैग्नेट ख़त्म होगा, जिस कारण से हैंडल जो है अपनी कंडीशन में वापस चला जाएगा, ऑफ कंडीशन में चला जाएगा और मोटर बंद हो जाएगी।
जब ओवरलोड होने पर ओवरलोड कॉयल में मैग्नेट बनता है और लीवर को अपनी ओर खींचता है, जिससे कि एनवीसी के टर्मिनल शॉर्ट होते हैं, तो क्या होता है कि जो सप्लाई हमारी पहले एनवीसी से होकर जा रही थी वो यहाँ से लीवर होकर सीधी बाईपास होकर फील्ड में चली जाएगी, क्योंकि यहाँ पे एनवीसी में तो हाई हाई रेजिस्टेंस होगा और आपको पता है कि करंट लो रेजिस्टेंस मतलब छोटे से छोटा रास्ता चुन चुनता है अपने को गुजरने के लिए। तो यहाँ पे जब हाई करंट होगा तो और यहाँ पे इसके टर्मिनल दोनों शॉर्ट होंगे तो जो हमारा करंट है वो यहाँ होके सीधा बाईपास कर जाएगा और एनवीसी में कोई भी सप्लाई नहीं जाएगी, जिस कारण से इसमें मैग्नेट नहीं बनेगा। मैग्नेट नहीं बनेगा तो ये हैंडल ऑफ कंडीशन में वापस चला जाएगा। तो इस तरह से जो है जो DC three point starter है वो वर्क करता है। और जो ये starter का रेजिस्टेंस है, चाहे वो DC two point starter हो, three point starter हो या फिर four point starter हो, तो ये रेजिस्टेंस है यूरेका वायर का बना होता है। ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि जो starter का जो रेजिस्टेंस है वो किस वायर का बना होता है, तो वो होता है यूरेका वायर का। और जो हीटिंग एलिमेंट है, चाहे वो आपके प्रेस के हो, गीज़र के हो, हीटर के हो, किसी भी चीज़ के हीटिंग एलिमेंट जो है वो नाइक्रोम वायर के बने होते हैं, नाइक्रोम। और जो इसका रेजिस्टेंस है वो यूरेका वायर का बना होता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको DC three point starter के बारे में बताया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि बेल आइकन दबाने से आपको मेरी चैनल में आने वाली जो आगे वीडियो मैं डालूंगा उसके नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा वो four point starter के।